है इसमारे साथ में सुभासनी अली जी हम उन से जानते हैं दली तुसोशन मुक्तीमंच पे उनकी क्या है आज यह पहली बार यह जो दली शोशन मुक्तीमंच है हम लोग का खिल भार्ती यहां पर कारिकर्म हुआ उस में जो लोगों की भागी दारी थी मतलब केरला से लेकर कश्वीर तक के लोगोस में शामिल हुए थे आसपास के जिले के भी राज्यों के भी लोग यहां पर थे तो यह पहली बार सब लोगों ने मिलकर के यहां पर कारिकरम किया और आप देखिए आज के दिन ही जब सरकार मान रही है कि दलित उत्पीरन और दलितों पर अत्याचार की घटाएं बढ़ती जा रही है सुप्रिम पर्ट ने जो एक निकी कानून है दलितों को अत्याचार से बचाने के लिए उसको कमजोर करने का काम किया है और उसमें कई शर्टे लगा दी है कि उसमें कि रिफ्दारी नहीं होगी जब तक यह जाच नहीं होगी और जहाँ जब होती है समय लंबा होता है तो लोगों को पुरा मौका मिल जाता है कि जो पीड़ित पक्षे जो गरीब होते हैं उनसे दबाव डाल करके कि समझाता कर लो अपना मामला वापस ले लो तो ये एक बहुती गलत काम हमारे हिसाब से हुआ है आज जो आज के समाज क के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको नजर अंदाज करने कोशीश करना थिरूसरा हमारी जो सरकार बेची हुई है उसने जो विशेश योजना होती थी दबिटों और आधिवास्टियों के लिए उसको खतम कर दिया और अब की साल तो जो उनके शिक्षा के लिए उनके स्वा और उनको स्कूल में, कॉलेज में बहुत जलील भी किया जा रहा है, जिसकी वज़े से आत्मात्या भी कर रहा है, भाग भी रहा है, तो हर छेत में दलितों और जो हमारे कंजोर लोग हैं समाज के, उनका उच्पीडर और उनके हमले बढ़ रहा है, तो आज से लोग दिल्ली आए, केवल दिल्ली के तरवाजे पर अपनी तस्तक देने के लिए, हमने ये नहीं कहा कि कोई मंत्री आए, या हम भी जाएंगे, हम किसी से भीक मांगेंगे नहीं, हम आए हैं कहने के लिए, कि आप बहुत हो गया, आप मूर्तियां भी तोड़ रहे हो, कभी डॉक्टर को भी खतम करके मनुस्वरती लागू करना चाहते हैं, हम इसको परदाश नहीं करेंगे, और हम हर जगा लड़ेंगे, और बड़ी लड़ाई और बड़ी ताकत लेकर के दिल्ली फिर से आएंगे, फिर जाएंगे नहीं जब तक कि हमारी बात सुनी नहीं जाते हैं